Hello friends, welcome to Automation and Robotics YouTube channel. You are with Tech Talk with Lalitesh. So आज का जो हमारा वीडियो है वो बेसिकली बेस्ड है कि हम FILLET COMMAND AUTOCAD में कैसे यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं AUTOCAD 2D के बारे में आपको बता रहा हूँ, टूल्स के बारे में बता रहा हूँ, कमांड्स के बारे में बता रहा हूँ, जिससे कि आप इन कमांड्स का यूज करके कोई भी ड्राइंग बना सकते हैं। सो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें। सो फ्रेंड्स, जैसा कि प्रीवियस वीडियोज में बताया था और लास्ट वीडियो जो थी वो बेसिकली थी कि हम लोग FILLET COMMAND, हम लोग चैम्फर कमांड कैसे यूज करते हैं। तो आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम FILLET COMMAND कैसे यूज करते हैं। तो चैम्फर में आपने देखा था कि साइड एज कॉर्नर एक पर्टिकुलर डिस्टेंस से आप कट कर सकते हैं, एज बना सकते हैं। लेकिन जो चैम्फर होता है, जो FILLET COMMAND होता है, FILLET COMMAND में आप रेडियस में आप बेसिकली सर्कल को बना सकते हैं, आप रेडियस ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए बहुत सिंपल तरीका है कि सबसे पहले पेज सेटअप करना है, यूनिट सेट करना है, देन उसके बाद सपोज एक रेक्टेंगल बना लेते हैं। तो जो भी कमांड हमारी लगी हुई है उस कमांड्स को आप यहाँ से स्किप कर दीजिए, देन एक आरईसी बना लेते हैं। तो आरईसी का लोअर लेफ्ट कॉर्नर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने 200 200 width and height lower first corner and एक डिस्टेंस आप ले लीजिए जो भी आपको ठीक लगे। तो मैं चाहता हूँ 1000 एंड कॉमा यानी विथ 1000 होना चाहिए एंड जो हाइट है वो 500। तो इस तरीके का मैंने एक रेक्टेंगल यहाँ से बनाया। आप जूम कर सकते हैं इसको, तो जूम के लिए जेड एंटर एंड ऑल, तो ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर ये जूम हो गया। यानी जो टोटल विथ है वो है बेसिकली थाउजेंड एम एम की एंड जो हाइट है वो फाइव हंड्रेड एम एम की, यानी ये एक मेरा एक रेक्टेंगल बन गया। तो फिलेट जो चैम्फर कमांड है उसमें आप एज एक डिस्टेंस से कट कर सकते हैं, लाइन एज बना सकते हैं, लेकिन चैम्फर में क्या है, रेडियस से आपको जाना होगा। तो उसके लिए क्या करना है, बहुत सिंपल तरीका है। तो सबसे पहले जो FILLET COMMAND है उसको लिखते कैसे हैं, एफ आई एल लिखेंगे, देन एंटर करेंगे। देन उसके बाद ये पूछ रहा है कि आप फर्स्ट ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करिए, तो मेरा ये लाइन हो गया फर्स्ट। देन उसके बाद आपको यहाँ पर असाइन करना है कि रेडियस कितना रखना है, यानी जो कट करना है कितना रेडियस का आपको ये आ, कट करना है। तो मैं आर लिखूंगा, देन एंटर करूंगा और यहाँ पर रेडियस दूंगा। तो रेडियस आप असाइन कर सकते हैं, जैसे मैंने रेडियस 5 किया, then enter, then select second object, second line, और उसके बाद आप देखेंगे कि एक बेसिकली 5 रेडियस का यहाँ पर एक एज बन गया। तो ये क्या है, ये बेसिकली हमारा FILLET COMMAND है। ये 5 क्योंकि बहुत कम दिखाई दे रहा है, आप इसको थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल जेड करेंगे, वापस हमारी ये कमांड है कंट्रोल जेड से ये हट जाएगी।
यानी हम फिर से उसी स्टेज पर आ जाएंगे, कोई भी कमांड अभी नहीं लगी हुई है। तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, फिर से FILLET कमांड बताता हूँ। F I L, then enter किया, then select first line, then उसके बाद आपको आर लिखना है, देन एंटर करना है और रेडियस असाइन करना है। तो 5 रेडियस बहुत छोटा दिखाई दे रहा था, अब आप इसमें थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे मैंने 50 रेडियस लिया, देन सेलेक्ट सेकंड कॉर्नर, और आप यहाँ पर देखेंगे इस तरीके से 50 रेडियस का मेरा एक फिलेट जनरेट हो गया। आप चाहे तो इसकी डायमेंशन चेंज कर, चेक कर सकते हैं, डी एम आर यानी डायमेंशन रेडियस सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ से, एंड आप यहाँ से पता कर सकते हैं कि इसका रेडियस कितना है। यहाँ पे आपको बता देगा, थोड़ा जूम करके अगर आप इसको देखेंगे, राइट क्लिक करके पेन पे जाइए और आप जूम करेंगे स्क्रॉल से, तो आपको प्रॉपरली ये 50 डिस्टेंस यानी 50 एम एम का रेडियस का आपको यहाँ पर एक फ्लैट दिखा रहा है। तो ये 50 का बेसिकली है, मैं जूम करके बता रहा हूँ आपको सो that आपको क्लियर हो जाए। इसको मैं सेलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ सो that बाकी भी। अब मैं चाहता हूँ और भी कॉर्नर हैं उनको भी, जैसे मैंने इसका रेडियस लिया है 50, मैं चाहता हूँ इस वाले कॉर्नर का 40, इस वाले का 30, इसका मैं 20 रखना चाहता हूँ। तो बहुत सिंपल तरीका है, आप सेम भी फ्लैट बना सकते हैं, आप अलग अलग रेडियस का भी बना सकते हैं। तो मैं अलग अलग रेडियस का आपको बना के दिखाता हूँ सो दैट आपको क्लियर रहे। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, फिर से एफ आई एल लिखा, एंटर किया, then select first line, then आप यहाँ से आर देन एंटर करेंगे और 50 की जगह मैंने 40 किया, देन आप सेकंड लाइन सेलेक्ट करेंगे। तो ऊपर वाला जो बेसिकली फिलेट कॉर्नर है ये 50 रेडियस का, ये वाला मेरा 40 का है। एस्केप कर देंगे, बाहर आ जाएंगे। फिर से मैं बनाना चाहता हूँ fillet, then select first corner और मैंने क्या करना है, रेडियस आर एंटर एंड यहाँ पर मैंने 30 एंड सेलेक्ट सेकेंड लाइन। तो ये मेरा 30 रेडियस का है। एंड अगेन मैं जाना चाहता हूँ fillet, enter, select first corner, then radius enter, then उसके बाद आप रेडियस असाइन कर देंगे 20, देन सेलेक्ट सेकंड कॉर्नर। तो आप देख पा रहे होंगे कि इस कॉर्नर का जो रेडियस है वो 50 है, इसका 40 है, इसका 30 है, इसका 20। तो आप एक पर्टिकुलर रेडियस में आ, कट कर सकते हैं, एजेस बना सकते हैं सो दैट आप इसका यूज अच्छे से कर पाते हैं। तो ये भी काफ़ी यूजफुल कमांड है जो कि हम लोग यूज करते हैं, राइट। तो यहाँ पर ये है हमारी FILLET कमांड। अगर आप चाहते हैं कि आप, सॉरी, हाँ FILLET कमांड है, अगर आप चाहते हैं कि FILLET कमांड इस तरह से आपको क्लियर हो गया होगा, कंट्रोल जेड कर देता हूँ तो मैं वापस कमांड हट जाएगी। तो एक कॉर्नर हमारा 50 का, मैं सभी कॉर्नर चाहता हूँ 50 के हों, 50 रेडियस के। तो F I L enter, select first, then R enter, then 50 radius, then select second line. तो आप देखेंगे यहाँ से ये भी 50 का है, ऊपर वाला भी। इसी तरीके से फिर से कमांड पे जाएंगे, select first line, then R enter, then आप रेडियस असाइन करेंगे, देन सेलेक्ट सेकेंड लाइन। तो ये भी 50 रेडियस का है। इसी तरीके से fillet enter, select first line, देन उसके बाद R enter and 50, then उसके बाद आप सेकेंड लाइन सेलेक्ट करेंगे तो ये भी हमारा, यानी चारों कॉर्नर 50 50 रेडियस के हो गए। तो दिस इज FILLET COMMAND। अगर आप चाहते हैं कि चैम्फर कमांड क्या है तो बहुत सिंपल है, आर ई सी आप रेक्टेंगल ले लेंगे और इसके अंदर ही मैं बना देता हूँ। जैसे ये रेक्टेंगल मैंने बनाया ये किसके अंदर, तो आप देख पाएंगे यहाँ से कि किस तरीके से होता है, दोनों में डिफरेंस आपको नज़र आएगा। तो मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, chamfer command C H A enter, select first line, then उसके बाद डिस्टेंस एंड यहाँ पर असाइन करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर डिस्टेंस किया hundred, enter and second line का भी डिस्टेंस मैंने यहाँ से 100 ले लिया और ये लाइन सेलेक्ट करेंगे तो ये यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये 100 हॉरिजॉन्टल 100 वर्टिकल लाइन से ये हमारा क्या हो गया, चैम्फर हो गया। सेम यहाँ पर मेरे को एक और कॉर्नर पे जाना है, सिलेक्ट फर्स्ट लाइन, देन उसके बाद डिस्टेंस, देन डिस्टेंस आप 100 कर देंगे, देन सेकेंड लाइन का भी 100, देन आप सेकेंड लाइन सेलेक्ट करेंगे तो ये हमारा 100 100 का चैम्फर हो गया। सी एच ए फिर से जाएंगे चैम्फर पे, select first line, then distance D enter, then 100, then उसके बाद सेकेंड लाइन का भी chamfer distance M M, then select करेंगे। देन आफ्टर दैट फिर से वहीं जाएंगे chamfer, chamfer enter, select first line, distance enter, then आप डिस्टेंस, देन सेकेंड लाइन का डिस्टेंस दीजिए, अब सेकेंड लाइन को सिलेक्ट कर लीजिए। तो this is basically chamfer command and this is जो बाहर वाला जो रेक्टेंगल है इसमें हमने क्या यूज किया है, FILLET COMMAND। तो दोनों में आपको फ्रेंड्स डिफरेंस बहुत क्लियर हो गया होगा। तो ये काफ़ी यूजफुल कमांड है। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। So thanks for watching my videos. आगे और भी वीडियोज हैं जो कि AUTOCAD पर बेस्ड हैं, आपको मैं और भी कमांड्स बताऊंगा, तो लगातार चैनल को फॉलो करते रहिए, वीडियोज़ को देखते रहिए। So thanks for watching my videos, thank you.